मित्रों, आप सभी को नवरात्री की हार्दिक शुक कामना हैं। माद्रुगा आपके जीवन में सुख और सम्रिद्धी का संचार करें। इस नवरात्री आप सब माद्रुगा की उपासना तथा दुरुगा सपश्रती के पाठ में तो ध्यान लगा ही रहे हैं। एक निवेदन करूँगा मैं कि आए इस नवरात्री हम दो काम करने का संकल्प लें। पहला ये कि दुरुगा पूजा के समापन के समय विसरजन में पुस्पांजली के दौरान हम भारत माता के नाम की भी पुस्पांजली करें। भारत माता की जय का भी उद्धोस करें। दूसरा दुर्गा पाठ के लिए सत्रशती पाठ के लिए हम बहुत समय देते हैं। हम उस पाठ को करें या न करें सिद्ध कुंजी का इस्तोत्र का पाठ जरूर करें। इसके बारे में देवादिदेव महादेव भगवान त्रपुंड शिवजी ने कहा है कि देवी सुनो। मैं उत्तम कुंजी का इस्तोत्र का उपदेश करूंगा जिस मंत्र के प्रभाव से देवी का जब, देवी का पाठ सफल होता है। कवच, अर्गला, कीलक, रहस्य, सूप्त, ध्यान, न्यास यहां तक की अर्चम ही आवश्यक नहीं रह जाता है। केवल कुंजी का के पाठ से दुरगा पाठ का हल प्राप्त हो जाता है। यह सिद्ध कुंजी का इस्तोत्र अत्यंत ही गुप्त और लाबकारी है। आईए इसके पाठ के प्रतिहं सजड़ू। आथ सिद्ध कुंजी का इस्तोत्रम। शिव उवाच शुनुदेवी प्रवक्षानी कुंजी का स्तोत्रमुत्तमं। ये न मंत्र प्रभावेळ चंडी जापाशुभो भवेत। न कवचम नार्गला स्तोत्रम। कीलकम न रहस्यकम। न सूप्तम ना पिध्यानंच न न न्यासो न चवार्चनं। कुंजी का पाठ मात्रेण दुर्गा पाठ खलं लभेत। अति गोहियत रमदेवी देवा नाम पिदुरलभं। गोपनीयं प्रयत्नेन स्वयो निर्युपार्वति। मारणं मोवनं वश्यं। नमस्ते रुद्र रोपिंडेlaw नमस्ते मदुमर्दिनी। नमस्ते महिशार्दिनी, नमस्ते शुम्भ हंत्रेच्य निसुम्भा शुर घातिनी, जाग्रतम ही महादेवी जपम् सिध्यम कुरुष्रमे, एंकारीम स्रिष्टी रूपाजे, फ्रींकारीम प्रतिपालिका, क्रींकारीम रूपिन्डे बीज रूपे नमोस्तते, शाम्षीम शुममेश्वंकुरू। उम्हुम्हुमकारूपियंदे जम्झम्झम्झम्वना दिनी ब्राम्प्रीम् भॉंभ भाद्री भावाने ते लमोनमा। अम्कम्चंटं तंपम्यंशं विंधूम् एम्वीं। ॥११११ यूवरित дव्य११११ संत्रे शिव पार्वति संवादे सुद्ध कुझिका इस्तोत्रम संपूर्णम जय माता देंगे